तो यहाँ पे मेरे पास एक सर्किट गिवन है, यहाँ पे मुझे ए और बी के बीच के equivalent resistance बताना है कि कितना ओम का resistance होगा इन दोनों के बीच का। लेकिन यहाँ पे एक कन्फ्यूज़न होता है कि कितने resistance सीरीज़ में लगे, कितने parallel में लगे, यहाँ पे बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न क्रिएट होता है। सो इस सिचुएशन में इसको सिंपल तरीके से और जल्दी कैसे सॉल्व करें जिससे हमारा टाइम बच सके, तो आज के इस वीडियो में हम यही ट्रिक बताने वाले हैं आपको। तो सबसे पहले इसमें क्या करना है हमें, सबसे पहले जितने भी नोड पॉइंट्स हैं उन सबको हाईलाइट कर लेना है। सबसे पहले मैं जितने भी नोड पॉइंट्स हैं उन सबको हाईलाइट कर लेता हूँ। सारे नोड पॉइंट मैंने हाईलाइट कर लिया। अब मुझे नोड पॉइंट के जितने भी हैं वहाँ पे नाम रखने हैं। तो ए और बी मेरा पहले से ले रखा है, सो इसको मैं मान लेता हूँ ये मेरा सी पॉइंट है, सी पॉइंट है। इसको मैं मान लेता हूँ ये मेरा डी पॉइंट है, इसको मैं मान लेता हूँ मेरा ई पॉइंट है। अब यहाँ पे एक चीज़ आप कॉमन देखिए कि सी से सी के बीच में ये एक शॉर्ट लाइन है, मतलब यहाँ पे के बीच में कोई resistance नहीं लगा हुआ है, तो मैं इसको भी सी मान सकता हूँ क्योंकि यहाँ जो टर्मिनल, जो वोल्टेज यहाँ पे होगा वही वोल्टेज यहाँ पे भी होगा, तो ये मेरा टर्मिनल सी यहाँ पे मैं मान सकता हूँ। सेम इसी तरह आप देखिए यहाँ पे डी लगा हुआ है और डी से इस टर्मिनल के बीच में, इस नोड के बीच में यहाँ पे कोई resistance नहीं लगा हुआ है, तो ये भी मैं डी मान सकता हूँ। तो इतने का मेरा नेम हो गया। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कहीं भी कॉमन नहीं है, इससे कनेक्टेड जितने भी resistance लगे हुए हैं, इसलिए इसका मैं दूसरा नाम एफ रख देता हूँ। अब मैं यहाँ पे सारे मैंने सबके नाम रख लिए हैं। अब मुझे क्या करना है, अब इसको बस सॉल्व करना है सिंपल तरीके से, बहुत फास्ट हो जाएगा। आप वीडियो को ज़रा एंड तक देखिएगा। ए से मैं चला सी, सी चला, ए से सी के बीच में मुझे मिला एक resistance, ये मैंने कट कर दिया, ठीक। अब मैं सी से चला डी, तो मैं सी से चला डी, ये है मेरा टर्मिनल डी, तो सी से डी के बीच में मुझे एक resistance मिल गया, ये, ये मैंने कट कर दिया। अब सी से डी, इस पूरे सर्किट में सी से डी जितने भी resistance लगे हैं इन सबको मुझे इसके parallel में कनेक्ट करना है। तो सी से डी आप देखिए, सी से डी एक ये resistance लगा हुआ है, ये resistance, इसको मैं कट करूँगा और इसके जस्ट parallel में एक resistance और कनेक्ट कर लूँगा सी से डी, सी से डी और ये देखिए आप एक resistance लगा हुआ सी से डी, इन दोनों के बीच में भी सी और डी का डिफरेंस, तो यहाँ पे मैं सी से डी एक और resistance को पैरेलली कनेक्ट कर लेता हूँ। तो अब देखिए अब मैंने ये सारे resistance कनेक्ट कर लिए, तो ये resistance मेरा कट गया, ये, ये, ये चार, चाहिए चारों मैंने यहाँ पे यूज़ कर लिए। अब मेरा resistance यहाँ से मैं चला सी से ई चला हूँ, सो मैं सी से ई चल लेता हूँ एक बार, तो ये मैंने मान लिया ये resistance लगा हुआ है और मैं ई तक पहुँच गया, तो ये resistance मैं कैंसिल कर दूँगा, ठीक, ये मैंने कैंसिल कर दिया। अब देखिए सी से ई कहीं और लगा हुआ है, सी से ई ये लगा हुआ है, सी से ई के बीच में एक resistance लगा हुआ है, इसको मैं इसके parallel में कनेक्ट कर लूँगा। कनेक्ट कर लिया मैंने। अब आप देखिए सी से ई के बीच में कोई resistance लगा हुआ है और कहीं पे भी नहीं लगा हुआ है, तो इसको मैंने कट कर दिया। अब यहाँ पे देखिए कोई सी से ई के बीच में resistance नहीं लगा हुआ है, नहीं लगा हुआ है, ठीक, ये मैं टर्मिनल मान लिया। अब यहाँ पे आप देखिए पहले मैं सी से ही ले रहा हूँ, तो यहाँ पे आप देखिए सी से मेरा एफ गया, तो मैं सी से चला एफ, ये मैं आ गया एफ़ और ये मैंने resistance को कट कर दिया तो मैं सी से एफ़ आ गया। ये मेरा टर्मिनल सी है, थोड़ा सा कट गया, तो ये मेरा टर्मिनल सी है। अब मैं सी से एफ़ आ गया। अब आप तो अब मैं चलूँगा डी टू एफ़, तो डी टू एफ़ मैं चला, तो ये भी मेरा टर्मिनल एफ़ था, इसको मैं थोड़ा सा लंबा कर लेता हूँ और मैं डी टू एफ़ चला। तो डी टू एफ़ के बीच में मुझे कितने resistance मिले, तो आप देखिए यहाँ से डी टू एफ़ लगा हुआ है, तो इस resistance को मैं कैंसिल करूँगा और डी से एफ़ में आ गया इस resistance के साथ। ये मेरा एफ़ टर्मिनल है, ठीक, मैं पहुँच गया यहाँ पे। अब आप देखिए डी टू एफ़ एक और ये resistance लगा हुआ है डी टू एफ़, तो यहाँ पे मैं फिर से डी टू एफ़ कनेक्ट कर लेता हूँ। ये मेरा टर्मिनल आ गया एफ़, ये पूरा एफ़ है क्योंकि आप देख सकते हैं एक ही पाथ है पूरा का पूरा, तो ये मैं एफ़ पे आ गया। अब कौन सा resistance मेरा हो जाए डी टू ई, एक resistance बच रहा है, ये मेरा डी टू ई के बीच में कनेक्टेड है और इसको मैंने जस्ट वैसे ही कनेक्ट कर लिया। तो ये मेरा अब एक सिंपल सर्किट बन गया। अब इसको मैं सीरीज़ parallel सिंपल ही तरीके से सॉल्व करूँगा तो बहुत आसानी से सॉल्व हो जाएगा। जहाँ आप देख सकते हैं सर्किट के अंदर मैंने सारे resistance का यूज़ कर लिया, बस अब एक resistance बचा लास्ट वाला, सो वो गया हुआ है एफ़ टू बी। ये मैंने मान लिया ये मेरा बी है और ये मेरा resistance ये एफ़ टू के बी बी के बीच का है। तो ये मेरे सारे resistance, अब जितने भी resistance है वो सीरीज़ और parallel के बीच में आ चुके हैं। तो अब मेरे के लिए सॉल्व करना आसान होगा, सारे resistance जो है फोर ओम्स के हैं। सो यहाँ पे मैं कंसीडर कर लेता हूँ ये सारे फोर ओम के हैं। अब मैं इसको सॉल्व करके आपको दिखाता हूँ कितनी जल्दी से ये बहुत फास्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे थर्ड स्टेप में मैंने क्या किया है, ये जितने भी parallel में resistance लगे हुए थे इन सबको मैंने सॉल्व कर लिया है। यहाँ पे जो मेरा ये फोर ओम का लगा हुआ था यहाँ पे लगा हुआ है, ये तीनों मेरे थे, उसका मैंने इक्विवेलेंट ले लिया है, फोर बाई थ्री आ गया। यहाँ पे दो resistance लगे हुए थे parallel में, इसका टू आ गया, यहाँ पे दो लगे हुए थे, ये टू आ गया, और बाकी के resistance वैसे ही लगे हुए हैं। अब मैं इसको और सिंपल करता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आप देखिए जैसे मैंने प्रीवियस सर्किट में यहाँ पे दो resistance सीरीज़ में और एक parallel में लगा हुआ था, उसको मैंने सॉल्व किया तो ये आंसर आया, और बाकी के resistance मेरे वैसे ही लगे हुए हैं। फिर मैंने इसको सिंप्लीफाई किया तो मेरा आंसर आया थ्री पॉइंट ज़ीरो नाइन, और फिर मैंने इस आंसर को सिंप्लीफाई किया तो मेरा आंसर ये आया। अब मैं इन तीनों को resistance मेरे सीरीज़ में लगे हुए हैं, हम तीनों को मैं ऐड कर दूंगा, उसके बाद मेरा फाइनल आंसर आ जाएगा। तो ये तीनों को मैंने सीरीज़ में ऐड कर दिया, उसके बाद मेरा फाइनल आंसर ये आया। तो आप देख सकते हैं कितने सिंपल तरीके से सॉल्व कर लिया। बस आपको पहले सब, सबसे पहले नोट्स को डिसाइड करना है, उसके बाद सबका नाम रखना है, उसके बाद एक सिंपल सर्किट बन जाएगा। फिर आप जितनी जल्दी इस सर्किट को सॉल्व कर सकते हो उतना आपके लिए बेटर है। वैसे इस सिंपल सर्किट को सॉल्व करना बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता, बहुत आसानी से सॉल्व हो जाता है। ये तो मैंने स्टेप्स में कन्वर्ट करके दिखाया ताकि आपको थोड़ा सा समझ में आ सके अच्छे से। बाकी इसको सॉल्व करने के एक ही स्टेप में इसको सॉल्व किया जा सकता है। होप करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसे ही कमाल के इंटरेस्टिंग वीडियोस आपके लिए चैनल पर लाते रहते हैं। तब तक के लिए बाय बाय।